आज हम पढ़ने वाले हैं तत्सम शब्द क्या है। इस तरह से आपसे प्रश्न पूछा जाएगा, तत्सम शब्द क्या है उदाहरण सहित बताइए। तो देखिए, तत्सम शब्द उन्हें कहा गया है जो संस्कृत में ज्यो के त्यों ये हिंदी में लिए गए हैं। तो ऐसे शब्द जो संस्कृत से ज्यो के त्यों शब्द हिंदी से लिए गए हैं उन्हें ही कहा गया है तत्सम शब्द, वही कहलाएंगे आपके तत्सम शब्द। तो देखिए कि ऐसे शब्द जो संस्कृत से ज्यो के त्यों शब्द हिंदी से लिए गए हैं तत्सम शब्द कहलाते हैं। जैसे उदाहरण में आप लिखिएगा अस्थि, मस्तिष्क, पत्र आदि। तो देखिए, इनका जो शाब्दिक अर्थ है वह है उसके समान, अर्थात अपने स्रोत संस्कृत के समान। जैसे कि यहाँ पर अस्थि, मस्तिष्क ये संस्कृत में भी आते हैं। तो ऐसे शब्द जो संस्कृत से जो के त्यों शब्द हिंदी से लिए गए हैं तत्सम शब्द कहलाते हैं। तो ये आपकी तत्सम शब्द की परिभाषा बन चुकी है और उसके कुछ उदाहरण हैं यहाँ पर अस्थि, मस्तिष्क, पत्र। और इनका आपको मैंने अर्थ भी बताया है कि जिन इनका शाब्दिक अर्थ है उसके समान या स्रोत संस्कृत के समान, संस्कृत के जो भी शब्द लिए गए हैं उनके समान। तो आप इनका अच्छे से यहाँ से स्क्रीनशॉट ले लीजिए, तत्सम शब्द की परिभाषा, कुछ उदाहरण और उनका शाब्दिक अर्थ, और अच्छे से इस प्रश्न को आप कंप्लीट करिएगा।